हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक नई वीडियो, कैद और पक्षी के ऊपर Hindi में kahani। चलिए सबसे पहले हम इसके मुद्दे देखते हैं। निरपराध व्यक्ति का कैदी बन जाना, राजा का जेल देखने के लिए आना, कैदी की फरियाद करना, राजा का सुनकर आदमी को रिहा कर देना, उसे धन देना, उस व्यक्ति का बाजार में जाना, पिंजरे में बंद पक्षियों को खरीदना, उन्हें निरपराध समझकर आज़ाद कर देना। सीख। चलिए अब हम kahani शुरू करते हैं। राजस्थान नामक स्थान पर एक रियासत थी। उसके राज्य का काम काज सभी नौकर देखते थे। राजा सरल एवं सीधे स्वभाव का था, परंतु वह स्वयं अपने राज्य का राजकाज नहीं देखता था। इन सभी बातों का लाभ उसके नौकर चाकर उठाते थे, इसलिए राज्य में प्रत्येक व्यक्ति के साथ अन्याय ही होता था। एक दिन राजा जेल खाना देखने गया। उसने वहाँ जाकर सभी कैदियों से बात की। एक कैदी ने राजा से फरियाद की, मैं निर्दोष हूँ, किंतु फिर भी मुझे सजा मिली है। मेरे साथ अन्याय किया गया है। तब राजा ने उस कैदी की बात सुनकर कहा, हम इस मामले की जाँच करेंगे। इसके बाद राजा ने जाँच की और उन्हें मालूम हुआ कि वह व्यक्ति अपराधी न होकर भी अपनी सजा काट रहा था। तब राजा ने उस व्यक्ति को आदरपूर्वक अपने पास बुलाया, उसे बहुत सारा धन देकर छोड़ दिया। वह राजा से धन प्राप्त करके उस बाजार में गया जहाँ पर तोता, मैना इत्यादि पक्षी पिंजरे में बंद थे। व्यापारियों ने उन्हें बेचने के लिए रखा था। वह उन पक्षियों को पिंजरे में बंद देखकर अत्यधिक दुखी हुआ। उसने व्यापारियों से कहा, मैं इन सभी पक्षियों को खरीदना चाहता हूँ। व्यापारियों ने उससे इसका कारण जानना चाहा। उन्होंने पूछा, क्यों तुम ये सभी पक्षियों को खरीदना खरीदकर चिड़ियाघर बनाना चाहते हो? उसने कहा, नहीं, मैं इन सबको खरीदकर आज़ाद कर देना चाहता हूँ। सभी पक्षियों ने किसी का कोई अपराध नहीं किया है, किंतु फिर भी इन्हें पकड़कर पिंजरे में कैद कर दिया गया है। कुछ व्यापारियों ने उस व्यक्ति की बात सुनकर पक्षियों को यूँ ही छोड़ दिया। कुछ व्यापारियों ने जो कि उसकी उदारता को मूर्खता समझ रहे थे, उसने उन पक्षियों के दुगने चौगुने दाम लिए। इसके बाद उसने बाजार में पिंजरे में बंद पक्षियों को खरीदकर पिंजरे से आज़ाद कर दिया।
सीख, जब किसी भी व्यक्ति के स्वयं पर आफत या मुसीबत आती है, तभी उसे ख्याल आता है कि ऐसी मुसीबत से दूसरे भी दुखी होते हैं। ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल A P Classes को सब्सक्राइब करके रखिए।